हेलो दोस्तों, मैं हूं मैंने जंघेल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल LAKSHYA_ACADEMY। जितने भी rrb ntpc एस्पिरेंट है उसके लिए वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सो प्लीज पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों, आरआरबी को कंसर्न या सजेशन भेजने की जो लास्ट डेट थी वो निकल चुकी है दोस्तों। वो लास्ट डेट थी 16 फरवरी, आज का डेट है दोस्तों 18 फरवरी। आप देख सकते हैं दोस्तों, यार ये लास्ट डेट निकलने के बाद भी दोस्तों बच्चों के मन में लगातार सवालों की गुत्थी उलझती ही जा रही है दोस्तों। आज के इस वीडियो में मैं आपके यही सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं। बात करें आपके सबसे पहले डाउट की, rrb ntpc revised result कब तक आएगा? यार बहुत सारे बच्चों के द्वारा लगातार ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं मुझसे, मेरे कमेंट बॉक्स में लगातार ये कमेंट देखने को मिल रहे हैं कि सर rrb ntpc का रिवाइज रिजल्ट कब तक आ सकता है। बात करें आपके सेकंड क्वेश्चन की दोस्तों, सेकंड डाउट की, रिवाइज रिजल्ट में आपका सिलेक्शन होना कि नहीं। यार मैक्सिमम बार दोस्तों, मैक्सिमम बच्चों के द्वारा यही क्वेश्चन मुझसे लगातार पूछा जा रहा है और बच्चों को लगातार यही कमेंट देखने को मिल रहा है कि सर मैं इस जोन से बिलोंग करती हूँ, मैं किस कैटेगरी से बिलोंग करती हूँ, मेरा इतना नंबर है, मेरे सिलेक्शन होने के कितने चांसेस है। आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपके ये डाउट भी पूरी तरीके से क्लियर करने वाला हूं कि आपका सिलेक्शन होगा तो क्यों होगा और नहीं तो क्यों नहीं। इस वीडियो में मैं आपके ये डाउट भी क्लियर करने वाला हूं। उसके बाद दोस्तों बात करें आपके तीसरे सबसे बड़े डाउट की, cbt2 का एग्जाम कब तक होगा। आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपके ये डाउट भी क्लियर करने वाला हूं कि cbt2 का एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकता है दोस्तों, कब तक एग्जाम हो सकता है, वो भी विथ रीजन के साथ दोस्तों। सो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके ये सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज दिल से लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ बेल आइकन पर भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। बात करें दोस्तों आपके सबसे पहले डाउट की, rrb ntpc का रिवाइज रिजल्ट कब तक आएगा। जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों, आपके द्वारा जो कंसर्न या सजेशन भेजा गया था आरआरबी को, आरआरबी लगातार उस पर काम कर रही है और जल्द ही आपको इसके नतीजे भी देखने को मिलेंगे। रेलवे मिनिस्टर का दोस्तों थोड़े दिन पहले बयान आया था, उसमें भी उसके द्वारा स्पष्ट रूप से कहा गया था बच्चों के सजेशन या कंसर्न जो भेजे जा रहे हैं उस पर आरआरबी लगातार काम कर रही है और कमेटी लगातार बच्चों से मिलकर अलग अलग जगहों में विजिट करके बच्चों के सजेशन या कंसर्न कलेक्ट कर रही है, उनके प्रॉब्लम जानने की कोशिश कर रही है। ये आपको भी पता है दोस्तों, मैंने भी कई सारे वीडियोस बनाकर इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी थी दोस्तों। जैसे कि इलाहाबाद में विजिट किया गया था, पटना में विजिट किया गया था और भी कई जगहों पर दोस्तों अलग अलग टाइम पर विजिट किया गया था कमेटी के द्वारा और बच्चों के प्रॉब्लम जानने की कोशिश की गई थी। मतलब यार बच्चों के जो भी प्रॉब्लम थे दोस्तों वो सारे प्रॉब्लम कलेक्ट कर लिए गए, उनके सजेशन या कंसर्न भी कलेक्ट कर लिए गए हैं दोस्तों। और आपने भी अभी तक जो भी सजेशन या कंसर्न भेजा गया है उस पर आरआरबी काम कर चुकी है दोस्तों, लगातार उस पर काम कर जा रहा है। रेलवे मिनिस्टर का जो बयान आया था दोस्तों, उसमें रेलवे मिनिस्टर के द्वारा यह भी कहा गया था कि 4 मार्च ही नहीं उससे पहले भी कमेटी अपना रिपोर्ट सौंप सकती है और जितना जल्दी कमेटी अपना रिपोर्ट सौंपेगी उतना ही जल्दी आपको अपना रिवाइज रिजल्ट देखने को मिल सकता है। अगर मान के भी चले दोस्तों कि कमेटी 4 मार्च को ही अपना रिपोर्ट सौंपती है तो भी यार आपको बहुत जल्दी अपना रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसका सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों, यार ऐसा तो बिल्कुल नहीं है ना कि आपने जो अभी तक एग्जाम दिया है आपका पेपर चेक ही ना हुआ हुआ या फिर आपका पूरा रिजल्ट दोबारा रिवाइज किया जाए, ऐसा कोई इशू नहीं है दोस्तों। आपको पूरा पेपर चेक हो चुका है, आपके जो मार्क्स आए हैं यार वो भी एक्यूरेट और सही है दोस्तों। मैं रॉ मार्क्स की बात कर रहा हूँ, नॉट नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन दोस्तों एक प्रोसेस है, उसके ऊपर भी दोस्तों आरआरबी अभी तक लगातार विवादित चल रही है। ये तो तब पता चलेगा यार कि कमेटी कौन सा रिपोर्ट सौंपती है दोस्तों। अगर कमेटी चार मार्च को भी आपका रिपोर्ट सौंपती है यार तो भी आपके रिवाइज रिजल्ट की संभावना बहुत जल्दी है दोस्तों, क्योंकि यार अगर जैसे ही दोस्तों कमेटी अपना रिपोर्ट सौंपती है यार सिर्फ कमेटी के रिपोर्ट का ही वेट कर रही है दोस्तों अभी तक आरआरबी। कमेटी का जो भी रिपोर्ट आएगा दोस्तों, जो भी फैसला आएगा उसी के अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। मान के चलते हैं दोस्तों, अगर मान के भी चले तो पंद्रह से तीस दिनों के अंदर दोस्तों आपका अपना रिजल्ट देखने को मिल सकता है। मतलब मार्च के लास्ट तक दोस्तों बिल्कुल आपको अपना रिजल्ट देखने को मिल सकता है यार, ये मान के चलिए एकदम ज्यादा लेट नहीं होगा। इसका सबसे बड़ा रीजन है आपका पेपर ऑलरेडी चेक है, ऐसा कोई भी इशू नहीं है। सिर्फ इशू एक ही चीज का है यार, जो विवाद हुआ था दोस्तों उसको सॉर्ट आउट करने के लिए जो कमेटी का द्वारा कमेटी बैठाई गई उस कमेटी के फैसले का भी वेट कर रहे हैं, ताकि वो कमेटी सभी के हक में फैसला दे सके दोस्तों, स्टूडेंट के भी हक में और आरआरबी के भी हक में। दोनों तरफ की बातें यहाँ पर चल रही है दोस्तों, क्योंकि आरआरबी भी चाहती है कि उस पर ज्यादा बर्डन ना आए और जो विवाद हुआ है वो भी सुलझ जाए। यही सब मुद्दा है दोस्तों जिसके चलते अभी तक रिवाइज रिजल्ट नहीं आया है। जैसे ही दोस्तों कमेटी का फैसला आएगा उतना ही जल्दी आपको अपना रिवाइज रिजल्ट देखने को मिल सकता है। बात करें दोस्तों आपके सेकंड सबसे बड़े डाउट की, रिवाइज रिजल्ट में आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं। यार मेरे कमेंट बॉक्स में दोस्तों मैक्सिमम कमेंट इन्हीं डाउट को लेकर देखने को मिले कि सर मैं इस जोन से बिलोंग करती हूँ, इस कैटेगरी से बिलोंग करती हूँ, मेरा इतना मार्क्स है, मेरे सिलेक्शन होने के कितने चांसेस हैं। यार लगातार बच्चे मुझे ये पूछते रहते हैं कि सर आप कमेंट बॉक्स में हमारे कमेंट का रिप्लाई नहीं देते। यार आप अगर ऐसे क्वेश्चन करोगे दोस्तों मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कैसे दूंगा। यार आपका रिजल्ट जो है दोस्तों, आपका सिलेक्शन जो है वो बहुत सारे फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। यार वो सारे फैक्टर दोस्तों मैं आपको कमेंट बॉक्स में कम एक्सप्लेन नहीं कर सकता। अगर मैं आपको सही ढंग से एक्सप्लेन नहीं करूंगा दोस्तों तो ये आपके साथ गलत होगा यार। अगर मैं कमेंट बॉक्स में दोस्तों आपके मार्क्स देखने के बाद, आपके कमेंट देखने के बाद यस या नो में रिप्लाई देता हूं दोस्तों, तो यार यस बोलूंगा तो आपकी उम्मीद बंध जाएगी दोस्तों, और नो बोलूंगा तो आप में निराशा आ जाएगी यार, जो कि बिल्कुल गलत होगा दोस्तों। यार बहुत सारे ऐसे फैक्टर हैं दोस्तों जिसके ऊपर ये डिपेंड करता है, इसलिए दोस्तों मैं आपके ये डाउट क्लियर करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूं यार। ठीक है दोस्तों, सो प्लीज पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। आगे जो मैं तर्ज बताऊंगा दोस्तों उस पर पूरा डिपेंड करता है कि आपका रिजल्ट कैसा आएगा और आपके सिलेक्शन के कितने चांसेस हैं। बात करें दोस्तों सबसे पहले फैक्टर की, if follow same normalization formula and same cut off pattern. यार इस पर भी दोस्तों आपका रिजल्ट बहुत ज्यादा डिपेंड करता है। आपको पता है दोस्तों नॉर्मलाइजेशन फार्मूला है उसको लेकर भी बहुत ज्यादा इशू चल रहा है, कट ऑफ पैटर्न को लेकर भी बहुत ज्यादा इशू चल रहा है। देखिए दोस्तों अगर RRB same normalisation formula apply करती है, जो नॉर्मलाइजेशन फार्मूला अभी अप्लाई किया गया था, कट ऑफ पैटर्न भी सेम फॉलो करती है, तो आपके रिजल्ट के कैसे चांसेस है। देखिए दोस्तों, अभी जो नॉर्मलाइजेशन फार्मूला अप्लाई किया गया, कट ऑफ पैटर्न अप्लाई किया गया, उसके अकॉर्डिंग लगभग तीन लाख चौरासी हजार कैंडिडेट दोस्तों आप यहाँ पर क्या हुए, अपीयर हुए थे cbt2 exam के लिए। यार अभी जो मांग उठ रही है दोस्तों उसमें तो सेवन लाख कैंडिडेट को लेकर उठ रही है ना, मतलब दोस्तों अभी भी 3.16 लाख कैंडिडेट दोस्तों सेलेक्ट होने बाकी है। यार ये सिर्फ मांग है दोस्तों जो उठाया गया था किस टाइम पे, जब विवादित मुद्दा आया था दोस्तों उस टाइम पे सेवन लाख कैंडिडेट का मुद्दा उठाया गया था। लेकिन यार बच्चों के द्वारा जो कंसर्न या सजेशन भेजने को देखने को मिल रहा है दोस्तों, उसमें यार बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मुद्दे के ऊपर बात की जा रही है दोस्तों। अगर दोस्तों मान के चले सिर्फ सेवन लाख कैंडिडेट ही लेने हैं दोस्तों, तो भी यार देखिए अभी 3.84 लाख कैंडिडेट लिए गए हैं दोस्तों, और उसकी वजह से जिस टाइप के लेवल वाइज कटअप जारी किया गया दोस्तों, कटअप पैटर्न की बात कर रहा हूं मैं, हर एक का लेवल का दोस्तों अलग अलग कटअप, हर एक पोस्ट का अलग अलग कटअप देखने को मिला। उसमें यार डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पोस्टों के लिए दोस्तों डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कटअप आपको देखने को मिले, जिसमें लेवल टू या थ्री का कटअप देखे बहुत ज्यादा हाई गया था, फाइव फोर या सिक्स की कटअप देखे तो एस कंपेरिजन थोड़ा कम गया था दोस्तों, वहां पर कटअप आपको कम देखने को मिला था। अगर दोस्तों सेम नॉर्मलाइजेशन फार्मूले की बात करें, सेम कटअप पैटर्न की बात करें, तो यहां पर जो कटअप गया था उससे आप मान के चलिए चार नंबर पांच नंबर मिनिमम कम हो सकता है दोस्तों, इससे ज्यादा कम नहीं होगा यार, क्योंकि आपको भी पता है दोस्तों जितने ज्यादा मार्क्स कम होंगे दोस्तों उतने ज्यादा कैंडिडेट वहां पर एलिजिबल होते जाएंगे। जैसे कि अगर बात करें 92 से 85 के बीच की अगर बात करें तो यहां पर दोस्तों आपको बहुत कम कैंडिडेट देखने को मिलेंगे, लगभग मान के चलिए 20 कैंडिडेट, 25 कैंडिडेट, 30 कैंडिडेट ऐसे देखने को मिल सकते हैं। लेकिन यार अगर आप दोस्तों मिनिमम मार्क्स की बात करें, जहां पे 70 बिलो की बात करें दोस्तों, 70 बिलो की बात करें, 80 बिलो की बात करें, 75 बिलो की बात करें, यहां पर दोस्तों आपको लगातार बच्चों की संख्या बढ़ती हुई दिखेगी। अगर आप 70 के आसपास जाएंगे दोस्तों तो यहां पर आपको एक मार्क्स भी अगर कम होगा दोस्तों तो वहां पर थाउजेंड से भी ज्यादा बच्चे आपको दोस्तों सेलेक्ट होते हुए दिखेंगे दोस्तों, दस हजार, हजार, पांच हजार जितने भी देखने को मिल सकते हैं। तो यार ये मान के चलिए, इसीलिए मैं बोल रहा हूं दोस्तों एकदम ज्यादा आपका मार्क्स कम नहीं होगा यार यहाँ पर। अगर देखिए दोस्तों, अगर मान के चले लास्ट टाइम कटअप किसी जोन का गया था, किसी कैटेगरी की बात करूं 75, तो यार यहां पर दोस्तों आप मिनिमम चार नंबर कम करके चलिए, 70 तक अगर वन तक अगर आपका नंबर है दोस्तों तो बिल्कुल आपके सिलेक्शन होने के चांसेस हैं, आप cbt2 के लिए यहां पर क्वालिफाई हो सकते हैं दोस्तों। क्योंकि आपको भी पता है यार अलग अलग जो गया था दोस्तों, लेवल टू का अलग गया था कटअप, थ्री का अलग गया था, फोर का अलग गया था, फाइव का भी अलग गया था, सिक्स का भी अलग गया था। लेकिन सबसे कम कटअप की बात करें तो ये तो लेवल फाइव का गया था ना, सभी जोन की बात कर रहा हूं। तो यहां पर दोस्तों आपको मिनिमम कटअप देखने को मिल सकता है। अगर आपका लेवल वाइज कटअप जारी होता है दोस्तों, पहले भी हुआ था अभी भी जारी होता है, तो यहां पर भी बिल्कुल आपको इसी टाइप का कटअप पैटर्न देखने को मिल सकता है। सो दोस्तों अगर आप अभी भी cbt2 की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों और आपका एक्चुअल मार्क्स मेन कटअप से दोस्तों कितना है, चार से पांच नंबर कम है यार, तो बिल्कुल आप दोस्तों अभी भी तैयारी जारी रख सकते हैं दोस्तों।
आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज्यादा है, आपको देखने को मिल सकते हैं। वो भी कब? जब सेम नॉर्मलाइजेशन फार्मूला अप्लाई होता है या सेम कटअप पैटर्न अप्लाई होता है, तब दोस्तों आपके सिलेक्शन के पूरे चांसेस हैं। बात करते हैं दोस्तों दूसरे तर्ज की। बात करें दोस्तों दूसरे सबसे बड़े फैक्टर की जिसके ऊपर आपका सिलेक्शन डिपेंड करता है। If RRB follows common cut off pattern, यदि दोस्तों एक कॉमन कट ऑफ पैटर्न को फॉलो करके आरआरबी रिवाइज रिजल्ट जारी करती है तो आपके सिलेक्शन के कितने चांसेस है। यहाँ पे दोस्तों ज्यादा कुछ चेंजेस तो आपको देखने को नहीं मिलेंगे। कैंडिडेट की संख्या यहाँ पर सात लाख ही होगी दोस्तों। क्यों सात लाख ही होगी? यहाँ पर दोस्तों आपको हर एक कैटेगरी का एक कॉमन कटअप देखने को मिल सकता है दोस्तों, जैसे कि जनरल का अलग, ओबीसी का अलग, एसटी का अलग और एससी का अलग दोस्तों। यार यहाँ पर अगर कॉमन कटअप आपको अगर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों तो यार सीबीटी टू में भी आपको बहुत बड़ा चेंजेस देखने को मिलेगा दोस्तों। सीबीटी टू एग्जाम आपको एक कॉमन एग्जाम भी देखने को मिल सकता है दोस्तों, जो कि यार मैं आपको वीडियो में आगे एक्सप्लेन और करने वाला हूं दोस्तों। तो यार यहाँ पे दोस्तों अगर ऐसी कंडीशन आए तो अगर कॉमन एग्जाम हुआ तो इसका भी एक सबसे बड़ा रीजन होगा दोस्तों। क्यों होगा कॉमन एग्जाम? यार आप खुद सोच के देखिए दोस्तों, आपका सिलेक्शन अगर कॉमन कटअप के आधार पर होता है तो यार मिनिमम मार्क्स वाले जो बच्चे होंगे दोस्तों वो भी पास ही कहलाएंगे और मैक्सिमम वाले जो बच्चे होंगे दोस्तों वो भी पास ही कहलाएंगे। तो यार आप दोनों का दोस्तों जो सिलेक्शन होगा वो सिर्फ क्वालिफाइंग नंबर के आधार पर होगा ना। तो इस आधार पर आप खुद सोच के देखिए वो आपको पोस्ट वाइज या लेवल वाइज कैटेगराइज कैसे करेगी। बात करें दोस्तों तीसरे सबसे बड़े फैक्टर की जिस पर आपका सिलेक्शन डिपेंड करता है। If selection will be based on qualifying marks, यदि दोस्तों चार मार्च को कमेटी का फैसला आता है और कमेटी ये फैसला सुनाती है कि रिजल्ट रिवाइज रिजल्ट जो है वो क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर दिया जाए तो आपके सिलेक्शन के कितने चांसेस हैं। आपको भी पता है दोस्तों यदि क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर रिवाइज रिजल्ट जारी किया जाता है तो दोस्तों यहाँ मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर आप लोगों का सिलेक्शन होगा। जैसे कि जनरल के लिए 40 नंबर, ईडब्ल्यूएस के लिए भी मान के चले तो 40 नंबर, ओबीसी के लिए यहाँ पर आपको 30 नंबर तक सिलेक्शन देखने को मिल सकता है। उसी टाइप का एसटी और एससी में भी दोस्तों आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर सिलेक्शन देखने को मिल सकता है। तो ऐसे में दोस्तों जो अभी तक हमने आपको फिगर बताया सेवन लाख कैंडिडेट का, दोस्तों ये फिगर आउट बिल्कुल भी एग्जिस्ट नहीं करेगा दोस्तों। यहां पर दोस्तों आपको सेवन लाख से भी ज्यादा कैंडिडेट देखने को मिल सकते हैं, ज्यादा क्या दोस्तों बहुत ज्यादा कैंडिडेट भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर सिलेक्शन होगा तो आपको ही पता है जितने कम मार्क्स नीचे आते जाएंगे दोस्तों उतने ज्यादा बच्चों की संख्या बढ़ती जाएगी। मैक्सिमम मार्क्स में दोस्तों एटी, एटी फाइव से लेकर नाइन्टी के बीच में मान के चलिए बहुत कम बच्चे आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप पचास से साठ के बीच में भी नीचे आते जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों मैक्सिमम बच्चों का सिलेक्शन देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो फिगर हम बता रहे हैं आपको सेवन लाख कैंडिडेट का, वो फिगर बिल्कुल भी एग्जिस्ट नहीं करेगा दोस्तों। यार ये भी मुद्दे बच्चों के द्वारा उठाया गया है दोस्तों क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर सिलेक्शन। यार आरआरबी में जो कंसर्न या सजेशन भेजे रहा है दोस्तों उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कंसर्न या सजेशन भेजे गए हैं। आरआरबी अभी भी इन चीजों के ऊपर विचार कर रही है। तो यार इन चीजों के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं, आपका रिवाइज रिजल्ट में नंबर आएगा कि नहीं, नाम आएगा कि नहीं, इन सभी फैक्टर के ऊपर दोस्तों डिपेंड करता है। इसीलिए दोस्तों आप जो भी कमेंट करते हैं कि सर मेरा इस जोन से हूं, मैं इतना मार्क्स है मेरा, मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं, तो यार ये सभी फैक्टर हो दोस्तों जिसके ऊपर डिपेंड करता है। आप प्लीज 4 मार्च का वेट कीजिए, जो दोस्तों कमेटी का फैसला आएगा, जिस आधार पे वो रिजल्ट डिसाइड करना चाहती है, उसके बाद हम आपको फिगर आउट करके बता पाएंगे कि यार आपके सिलेक्शन के कितने चांसेस हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपके अगले डाउट की, cbt2 का एग्जाम कब तक होगा। इसको भी दोस्तों मैं क्लियर करने के लिए आपको दोस्तों कुछ फैक्टर्स दिखाता हूं जिस पर हम दोस्तों इन चीजों को कैलकुलेट करेंगे कि cbt2 के एग्जाम कब तक होने की संभावना है। इसके लिए भी बात करें दोस्तों सबसे पहले फैक्टर की, if RRB conduct post wise exam, यदि आरआरबी पोस्ट वाइज या लेवल वाइज एग्जाम कंडक्ट करवाती है दोस्तों तो यहां पर आपको जल्द से जल्द cbt2 का एग्जाम देखने को मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों इसके लिए भी सबसे बड़ा रीजन यह है क्योंकि आरआरबी दोस्तों पोस्ट वाइज या लेवल वाइज एग्जाम करवाने के लिए पहले से तैयार है दोस्तों। आपको ही पता है rrb ntpc विवाद से पहले दोस्तों आरआरबी के द्वारा जो नोटिस जारी किया गया था उसमें भी स्पष्ट रूप से कहा गया था कि 14 फरवरी को cbt2 का एग्जाम स्टार्ट होगा और लगभग 20 फरवरी तक cbt2 का एग्जाम यहां पर कंडक्ट करा लिया जाएगा दोस्तों। मतलब आरआरबी इसके लिए दोस्तों पहले से प्रिपेयर थी, तैयार थी दोस्तों। यदि ये विवाद नहीं होता तो बिल्कुल आरआरबी इस टाइम पर दोस्तों आपके एग्जाम करा देती cbt2 के, ठीक है दोस्तों। तो यार इससे सबसे ज्यादा फायदा दोस्तों आरआरबी को ही होना है, क्योंकि दोस्तों यहां पर सबसे कम बर्डन देखने को मिलेगा दोस्तों, बिल्कुल भी लोड आरआरबी को यहां पर देखने को नहीं मिल रहा है दोस्तों। यार वहां पे दोस्तों सेवन लाख रोल नंबर हाल ही की दोस्तों सेलेक्ट किए गए थे 3,84,000 के आसपास कैंडिडेट, लेकिन दोस्तों यहां पर आरआरबी को लोड बिल्कुल नहीं था। इसका सबसे बड़ा रीजन था सबसे ज्यादा बच्चे दोस्तों जो सेलेक्ट हुए थे वो लेवल 6 या लेवल 5 के लिए सेलेक्ट हुए थे दोस्तों। मतलब लगभग दोस्तों 70% बच्चे दोस्तों इन्हीं पोस्टों के लिए सेलेक्ट हुए थे यार। लेवल 2 या लेवल 3 की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर सबसे कम बच्चे थे दोस्तों। लेवल 4 में भी बात करें यहाँ पर कम से कम कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे और यहाँ पर दोस्तों कम से कम लोगों का एग्जाम कंडक्ट करवाना था। आरआरबी के पास बिल्कुल भी यहाँ पर लोड नहीं था दोस्तों। यहाँ पर मान के चलिए कि लेवल 6 और लेवल 5 में ही जो बच्चे के एग्जाम होते वहीं पर सबसे ज्यादा एग्जाम कंडक्ट करवाने के यहाँ पर चांसेस है दोस्तों। सबसे ज्यादा लोड आपको यहीं पर देखने को मिलते हैं लेवल 6 या लेवल 5 में दोस्तों। दोस्तों दूसरे सबसे बड़े कंडीशन की जिसका आपका cbt2 का एग्जाम डेट डिपेंड करता है, if separate exam 10+2 and graduate candidate दोस्तों। यार अभी जो भी बात चल रहा है दोस्तों उसको लेकर आरआरबी बहुत ज्यादा सीरियस है दोस्तों, और आरआरबी ये बिल्कुल भी नहीं चाहेगी यार कि आने वाले वक्त में दोस्तों और कोई ऐसा प्रोटेस्ट देखने को मिले और कोई ऐसा विवाद देखने को मिले। यदि दोस्तों आरआरबी फैसला लेती है कि 10+2 और ग्रेजुएट कैंडिडेट दोनों के लिए अलग अलग सेपरेट एग्जाम कराया जाए तो यहां पर दोस्तों cbt2 का एग्जाम आपको थोड़ा लेट देखने को मिल सकता है दोस्तों, क्योंकि आरआरबी इसके लिए पहले से प्रिपेयर्ड नहीं है दोस्तों। यहां पर अगर ऐसा कुछ होता है तो यार ग्रेजुएट वाले के लिए दोस्तों आपको एक सेपरेट पेपर देखने को मिलेगा और 10+2 वालों के लिए भी आपको सेपरेट पेपर देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों अभी जो विवाद की स्थिति है उसमें यार एक बहुत बड़ा मुद्दा दोस्तों टेन प्लस टू वालों कैंडिडेट को सिलेक्शन को लेकर भी है दोस्तों, क्योंकि आपको ही पता है हर एक जोन से दोस्तों टेन प्लस टू वाले कैंडिडेट का जो मार्क्स है दोस्तों वो 90 प्लस टच कर गए हैं दोस्तों। और 90 प्लस टच करने का एक सबसे बड़ा रीजन ये भी था दोस्तों कि यार ग्रेजुएट वालों का और टेन प्लस टू वालों का एक ही बेस पर सिलेक्शन क्यों किया गया। यहां पर दोस्तों मैक्सिमम ग्रेजुएट कैंडिडेट ही सेलेक्ट हुए हैं, टेन प्लस टू वाले कैंडिडेट बहुत ही कम सेलेक्ट हुए हैं, जिसकी वजह से ये भी एक विवाद का हिस्सा था दोस्तों। और उसकी वजह से एग्जाम पैटर्न आपको कुछ ऐसा भी देखने को मिल सकता है कि टेन प्लस टू वालों का अलग एग्जाम देखने को मिल सकता है और ग्रेजुएट वालों का अलग से एग्जाम देखने को मिल सकता है। अब बात करें दोस्तों तो सिर्फ ये एक संभावनाओं के ऊपर बात कर रहे हैं दोस्तों, एग्जैक्ट डेटा नहीं है। उसके बाद बात करें बात करें दोस्तों तीसरे सबसे बड़े फैक्टर की जिसके ऊपर आपका सीबीटी टू का एग्जाम डिपेंड करता है, if RRB conduct again common exam. यदि दोस्तों सीबीटी वन में जिस तरह के कॉमन एग्जाम देखने को मिले, आपको सीबीटी टू में भी अगर सेम कॉमन एग्जाम देखने को मिलता है दोस्तों, तो यहां पर भी आपका सीबीटी टू का एग्जाम डिपेंड करता है। क्योंकि दोस्तों अगर एक कॉमन एग्जाम होता भी है तो यार यहां पर भी दोस्तों आपका एग्जाम डेट वेरी कर सकता है दोस्तों, आगे बढ़ सकता है, एक्चुअल टाइम से आपको आगे देखने को मिल सकता है, क्योंकि आरआरबी इसके लिए भी प्रिपेयर्ड नहीं है दोस्तों। आरआरबी प्रिपेयर्ड थी तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों किसके हिसाब से, लेवल वाइज या पोस्ट वाइज एग्जाम के लिए प्रिपेयर्ड थी दोस्तों। फिलहाल यार हम जो अभी सारी चर्चा कर रहे हैं दोस्तों ये इस पर डिपेंड करता है कि कमेटी का फैसला क्या आता है दोस्तों और आरआरबी क्या चाहती है दोस्तों। ये सभी सभी चीजें दोस्तों पूरी तरह से संभावनाओं के ऊपर बेस्ड है। सो दोस्तों आपको मेरा वीडियो समझ में आया होगा यार, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज दिल से लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ बेल आइकन पर बीट कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ।